सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी की तरफ से। एक है रेडमी का Note 9 जो पहले लॉन्च हुआ था, इसकी कीमत है चौदह हज़ार। दूसरी तरफ है रेडमी का Note 10 जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया रेडमी ने, इसकी भी कीमत है चौदह हज़ार। तो दोनों का रेट सेम है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं Note 9 के साथ आपको चौदह हज़ार में क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। इसके बाद मिल जाता है कवर ट्रांसपेरेंट, जिसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है बॉक्स के अंदर ही रेडमी के Note 9 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Note 9 के साथ चौदह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वैसे वो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी है, चार्जर भी फास्ट है और कवर भी मिल जाता है। चलिए देखते हैं अगर आप इतने ही पैसे Note 10 पे खर्च करते हैं जो ज़्यादा लेटेस्ट है तो उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है चौदह हज़ार में। दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Note 10 को, सबसे पहले आपको मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं मिनी बॉक्स मिल जाता है इसके बाद रखा हुआ, जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है इसके साथ भी कवर, वैसे ही क्वालिटी के अंदर सिंपल ट्रांसपेरेंट। इसके बाद दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी भी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो केबल आपको दोनों के साथ लगभग एक जैसी मिल जाती है और दोनों के साथ टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन इसके साथ आपको बॉक्स के अंदर दिया गया है तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर। Note 9 के साथ मिलता है अट्ठारह वाट का, इसके साथ मिलता है तैंतीस वाट का। तो चार्जर के अंदर फ़र्क है, बाकी चीज़ें तो आपको एक जैसी ही दी गई हैं, लेकिन फिर भी रेट जब दोनों का सेम है तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको रेट के हिसाब से ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं Note 10 के साथ ही, क्योंकि इसके साथ आपको चार्जर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन की जो क्वालिटी मिलती है वो दोनों के अंदर दी गई है प्लास्टिक के टाइप की। ये मुझे दोनों के अंदर ही कमी लगी। ग्लास डिज़ाइन होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता, क्योंकि क्वालिटी दोनों के अंदर आपको कुछ इस तरीके से दी गई है। स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं दोनों के बैक पैनल पे। बाकी दोस्तों लुक वाइज तो दोनों ही बहुत ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। कलर्स आप देख सकते हैं, लाइट की रिफ्लेक्शन दोनों के बैक पैनल पे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में Note 10 थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये मोबाइल थोड़ा सा और ज़्यादा लाइट वेट है, ज़्यादा हल्का है।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Note 9 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 13 मेगापिक्सल का। फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही मिल जाता है कैमरे के ठीक नीचे। वहीं दूसरी तरफ Note 10 के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 13 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको Note 10 के अंदर काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इन दोनों के कंपैरिजन में वैसे दोनों ही के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कैमरे दिए गए हैं, फिर भी थोड़ा सा और ज़्यादा बेटर आपको मिल जाता है Redmi का Note 10 कैमरे को लेकर इन दोनों के अंदर। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन किसका कलर ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Note 10 के कैमरे का जो डिज़ाइन है वो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, इस वजह से मुझे इन दोनों में डिज़ाइन को लेकर Note 10 ही ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है, सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ के आसपास। तो डिस्प्ले साइज़ को लेकर तो आपको दोनों ही मोबाइल एक जैसे मिल जाते हैं, लेकिन Note 9 के अंदर आपको आईपीएस डिस्प्ले दी गई है और दूसरी तरफ Note 10 के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। अब डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कितना फ़र्क है मैं आपको दिखा देता हूँ। बात करें दोस्तों उससे पहले यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो दोनों के अंदर आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको होम स्क्रीन पे ही सारी ऐप्स दी गई हैं और दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स बिल्कुल एक जैसे ही लगते हैं अंदर से यूज़ करने में, चाहे आप Note 9 खरीदें या फिर Note 10। अब दोस्तों दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूं कि डिस्प्ले की जो क्वालिटी है उसके अंदर आपको कितना फ़र्क देखने को मिलता है। बात करें उससे पहले डिस्प्ले के डिज़ाइन के बारे में, तो इन दोनों के अंदर वैसे आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। Note 9 में लेफ्ट साइड पर दिया गया है, Note 10 में बीच में कैमरा है। दोनों के कैमरे में आपको करीब से दिखा देता हूँ। फ्रंट कैमरे का साइज़ आप देख सकते हैं, Note 10 के अंदर आपको और ज़्यादा छोटा दिया गया है कैमरे का साइज़। बाकी दोस्तों बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में, तो डिस्प्ले के कलर्स को लेकर ब्राइटनेस को लेकर काफ़ी बड़ा फ़र्क है दोनों के अंदर। आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है Note 10 के अंदर, तो फ़र्क आप देख सकते हैं इसके डिस्प्ले की जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस है, वो आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। तो इन दोनों के अंदर कोई कॉम्पिटिशन नहीं है डिस्प्ले को लेकर, Note 10 ज़्यादा बढ़िया है Note 9 से। कलर्स ब्राइटनेस इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। अच्छी खूबी यह है दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों के अंदर खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। दोनों ही के अंदर आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स, फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको Note 10 में साइड में ही दिया गया है, पावर के बटन के अंदर ही। Note 9 में बैक पैनल पे है कैमरे के ठीक नीचे। ऊपर से देखेंगे तो दोनों में नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है, आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है दोनों में, जिससे आपका एमआई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप दोनों से चला सकते हैं। लेकिन Note 10 में आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं, इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, जो खूबी ज़्यादा बढ़िया है इसके अंदर। Note 9 में आपको एंड्रॉइड का 10 वर्जन दिया गया है, Note 10 के अंदर आपको 11 वर्जन मिल जाता है बिल्कुल लेटेस्ट, तो ये चीज़ ज़्यादा अच्छी है Note 10 के अंदर। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो Redmi के Note 9 में आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की, Note 10 के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों बढ़िया हैं, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा है नोट 10। इसके अंदर आपको बैटरी का बैकअप और ज़्यादा बेटर ही मिलेगा। इसी के साथ इसके अंदर आपको चार्जर भी ज़्यादा फास्ट मिल जाता है, वो भी सेम रेट में। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो नोट 9 के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का G eighty five processor. Note ten के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स सेवेंटी एट प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो ये दोनों ही मोबाइल्स प्रोसेसर को लेकर काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। परफॉर्मेंस आपको दोनों ही के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है और दोनों का रेट भी सेम है चौदह हज़ार और दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज भी दोनों में बराबर मिल जाती है। बाकी दोस्तों नोट 9 आपको ग्यारह हज़ार का भी मिलता है, जिसमें आपको चार जी बी रैम चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज मिलती है। नोट 10 का अभी छः जी बी रैम वाला वेरिएंट ही लॉन्च हुआ है, अभी सेल स्टार्ट नहीं हुई चार जी बी रैम चौंसठ जी बी वाले वेरिएंट की। बाकी जिस तरीके से नोट 9 की कीमत ग्यारह हज़ार है, नोट 10 भी आपको बारह हज़ार में मिल जाएगा चार जी बी रैम के साथ। तो दोस्तों रेट दोनों का वैसा और कम है। इसी के साथ दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया है। अगर आपको दोस्तों बैटरी अच्छी चाहिए तो आप नोट 10 खरीदिएगा, बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छा मिल जाएगा, चार्जर भी फास्ट दिया गया है ज़्यादा। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा चाहिए तो भी आप नोट 10 खरीदिएगा, कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन भी वैसे नोट 10 का ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, कलर भी मुझे इसका पर्सनली ज़्यादा अच्छा लगा, कैमरे का डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। आप नोट 10 खरीदिएगा अच्छे डिज़ाइन के लिए। इसी के साथ दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की परफॉर्मेंस, तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं, दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की रैम और स्टोरेज, तो आपको दोनों के अंदर बराबर मिल जाती है, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। तो दोस्तों देखा जाए तो लगभग सारी खूबी आपको नोट 10 के अंदर ज़्यादा बढ़िया दी गई है क्वालिटी वाइज। एक तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, दूसरा कैमरा ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, तीसरा इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी दी गई है ज़्यादा अच्छे चार्जर के साथ, और चौथी बड़ी खूबी यह है इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो दोस्तों देखा जाए तो रेट तो दोनों का सेम है, लेकिन क्वालिटी वाइज आपको नोट 10 ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। मैं आपसे यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है तो आप नोट 10 खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्वालिटी वाइज इन दोनों के अंदर। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों अगर आप वेट कर सकते हैं थोड़ा सा और ज़्यादा, जब नोट 10 का चार जी बी रैम वाला वेरिएंट आ जाएगा आप तब लेंगे तो और ज़्यादा बढ़िया रहेगा, इसकी कीमत आपको और दो हज़ार कम में मिल जाएगी। ये बारह हज़ार का आपको मिल जाएगा, ना कि चौदह हज़ार का, जिसमें आपको चार जी बी रैम चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलेगी। तो वो मोबाइल आपके लिए रेट के हिसाब से और ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बाकी दोस्तों आप ज़रूर बताइएगा कौन सा अच्छा लगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।